मैं नरेंद्र दामोदर्दास मोदी एक व्यक्ति जो आज भरोसे का परियाय बन चुका है एक पार्टी जो विश्वास का प्रतीक बन चुकी है पिछले दस साल में इनके विचार देश की आदतें बनते गए सबका साथ, सबका विकार इनका परिश्रम देश की प्रेरणा बनता गया मैं देश नहीं रुकने दूँगा मैं देश नहीं जुकने दूँगा इनके बोल बदलते गए गारंटी में और सही नियत बदलती गई सही नतीजों में मोदी की गारंटी मतलब गारंटी पूरा होने की भी गारंटी आने वाले पाँच साल भी होंगे सेवा सुशासन और गरीब कल्यान के ये है भाजपा का संकल्ब और मोदी की गारंटी आपने 2014 में गरीब के इस बेटे को देश की सेवा का आउसर दिया और इसलिए मैंने ठाना कि जब तक गरीब की हर चिंता दुर नहीं करूँगा मैं चेहन से नहीं बैठूँगा अगले पांच वर्षों तक मुफ्त राशन, पानी, गैस कनेक्शन और पीम सूर्य घर से जीरो बिजली बिल की विवस्था करेंगे आईश्मान भारत से पांच लाख तक का मुफ्त इलाज बिल रहा है, आगे मिलता रहेगा ये है भाजबा का संकल्ब और मोदी की गैरंटी, मध्यमवर्ग परिवारों के पक्के घर का सपना पूरा करेंगे हर परिवार के लिए स्वास्थ सेवाओं का विस्तार हो, नए शिक्षन संस्थान बने और इंफ्रस्ट्रक्चर में सुधार हो, और परियावरन स्वच्छ हो, ये है भाजबा का संकल्ब, मोदी की गैरंटी मोदी सरकार में पारदर्शी परिक्षाओं से लाखों युवाओं को रोजगार मिला है, और पेपर लीक पर भी बड़ा कानून बना है, अब इस कानून को लागू करेंगे नैशनल एजुकेशन पॉलिसी लागू होगी, हर नागरिक को हाई क्वालिटी शिक्षा प्राप्थ होगी और खेल वीरों तयार हो जाओ, हम 2036 में ओलिम्पिक्स की मेजबानी करेंगे यह है मोदी की गैरंटी, युबाओं के लिए इंफ्रस्ट्रक्चर, इन्वेस्ट्मेंट, मैनिफाक्चरिंग, हाई वैल्यू सर्विस, स्टार्टप्स, तूरिजम और स्पोर्ट्स के माध्यम से लाखों रोजगार के अवसर पैदा करेंगे यह है भाजबा का संखल्प, मोदी की गैरंटी, मोदी सरकार का मंत्र है शक्ती की बंदना करते हुए, मोदी जी ने लखपती दीदी का विचार रखा और एक करोड बहने लखपती दीदी बन भी गई है, आगे तीन करोड को बनाएंगे महिला स्वयम सहायता समूहों को सर्विस सेक्टर से जोड़ कर नए अवसर देंगे साथी सवाइकल कैंसर, ब्रेस्ट कैंसर, औस्टियो परोसिस इत्यादी समस्याओं पर भी खास ध्यान दिया जाएगा महिलाओं के लिए सार्वजनिक स्थानों पर शोचाले बनाए जाएंगे नारी वंदन अधिनियम को लागू करेंगे ये है हाजपा का संकल, मोदी की गैरंटी बीज से बाजार तक किसानों की आई बढ़ाने के प्रयास करेंगे हम श्री अन्न को सूपर फूड की तरह स्थापित करेंगे नैनो यूरिया और प्राकृतिक खेती से जमीन की सुरक्षा करेंगे हम क्रिशी गत शक्ति के रूप में क्रिशी इंफ्रस्ट्रक्चर का विशेश विकास करेंगे मच्वारों के जीवन छूते हर पहलू सीवीड और मोती की खेती के लिए भी रुद्साहित करेंगे ये है भाजपा का संकल मोधी की गैरंटी हम गिग वरकर्स, माइगरंट वरकर्स, टैक्सी ड्राइवर्स, ट्रक ड्राइवर, आटो ड्राइवर, कुली घरों में काम करने वाले श्रमिक, सभी को इश्रम पर जोड़कर उन तक कल्यानकारी योजनाएं पहुँचाएंगे हाईवे पर ट्रक चालकों के लिए आधुनिक सुविधाएं बनवाएंगे ये है मोधी की गैरंटी भारत की प्राचीन योग की विरासत को एक एमबैसेडर बनकर मोधी जी ने दुनिया तक पहुँचाया है आगे योग का ओफिशल सर्टिफिकेशन भारत देगा ये मोधी की गैरंटी है विश्व भर में धिरुवलूबर कल्चरल सेंटर के माध्यम से भारत की संस्कृती को विश्व में ले जाएंगे भारत की क्लासिकल भाषाओं के अध्ययन की विवस्था उच्च शिक्षन संस्थाओं में करेंगे पिछले 10 साल साक्षी हैं हर वंचित वर्ग को वरियता देती है मोधी सरकान आगे 2025 को जन जातिये गौरव वर्ष के रूप में खोशित करेंगे और एक लव्य स्कूल, टी-म जन्मन, वन उत्पादों में वैल्यू एडिशन एवं एको टूरिजम को बढ़ावा देंगे OBC, SC और ST समुदायों को जीवन के हर क्षेत्र में सम्मान देंगे सब जानते हैं, मोदी जी जो कहते हैं, वो करके दिखाते हैं आगे भारत को Global Manufacturing Hub बनाने की गैरंटी है मोदी जी की और इससे लाखों रोजगार के अवसर पैदा करने की हमारे शेहरों को और लिवेबल बनाने की गैरंटी है मोदी जी की Urban Housing, Transportation, Water Management, साफ हवा, कचले की धेर से मुफ्ति और स्वच पानी के लिए मिशन मोड पर काम करेगी मोदी सरकार विरासत से विकास के भी अंगिनत हव्य दिव्य उदाहरन हम देख चुके हैं पिछले 10 साल में आगे हम विश्व भर में रामायन उत्सब बनाएं तथा अयोध्या जी का और विकास करेंगे ये है भाजवा का संकल मोदी की गैरंटी मैं अगर प्रस्ताचार प्राज करणा प्रहार कर रहा हूँ तो ये आपके बहतर भविश्य के लिए ही है प्रस्ताचारी गरीब के सपनों को तोड़ते है आपको लूटे है प्रस्ताचार के खिलाब और सक्त कार्यवाई होगी परफॉर्म, रिफॉर्म, ट्रांस्फॉर्म का हमारा मत्र शासन के हर क्षेत्र में लागू होगा लागू होगी हारतियन न्याय सहिता भी समरिद्ध भारत बनाने के लिए विश्व कर्मा परिबार जन्द, MSME और छोटे ट्रेडर्स को स्किल सिखाने की, क्रेडिट देने की और उनके उत्पादन को बाजार से जोड़ने की गैरंटी है मोधी सरकार की याद है हम सबको, 2004 से 2014 तक भारत की अर्थविवस्था विश्व में 11 वें स्थान पर अटकी रही और 10 वर्षों में मोधी जी भारत को 11 से 5 वें स्थान पर लाए और आगे विश्व की तीसरी बड़ी आर्थिक शक्ती बनाने की गैरंटी है मोधी जी की प्रेल्वे में नई पत्रियां जुडेंगी नई बंदे भारत, अम्रिद भारत और नमो भारत ट्रेने आएंगी विश्व स्तरिय स्टेशन बनेंगे और आने वाले वर्षों में वेटिंग लिस्ट की समस्या एकदम समाप्थ हो जाएगी नए एरपोर्ट, हाइवे, मेट्रो, वाटर मेट्रो बंते रहेंगे और उत्तरी तक्षणी और पूर्विय भारत में बुलट ट्रेन कोरिडोर की फीजिबिलिटी स्टडी भी आरंब होगी नौथीस्ट में भी विकास यात्रा जारी रहेगी तटिय, त्वीब, पहाड़ी, हर क्षेत्र की विशेश जरूरतों के अनुसार मास्टर प्लैन बनाने की भी तैयारी है बीते दस साल में भारत ने डिजिटल टेक्नोलिजी में विश्व में पहचान बनाई है अब हम स्पेस, AI, क्वांटम, सेमी कंड़क्टर, क्रीन हाइडरोजन, ईवी जैसी टेक्नोलिजी में भारत को अग्रणी बनते देखेंगे हम 5G नेटवर्क का विस्तार करेंगे और 6G टेक्नोलिजी को विकसित करेंगे सस्टेनबल डिवल्पमेंट के बिना विकास अधूरा है इसलिए हम 2047 तक उर्जा के क्षेत्र में आत्म निर्भरता हासिल करेंगे और पेट्रोल आयात को कम करेंगे ये है भाजबा का संकल, मोदी की गैरंटी जिन्होंने इस घरीब का दर्द महसूस किया है उसकी आवशक्ताओं को समझा है और उसकी आकांगशाओं को उडान दी है और फिर भी मोदी जी कहते हैं कि ये तो बस ट्रेलर है आगे पूरे भारत से गरिवी हटाने की गारंटी है मोदी जी की हम विक्सद भारत बनाएंगे ये है मोदी की गारंटी शान्ती, सुरक्षा और विकास की गारंटी, मोधी जी की, तो उन्हें जिताने की गारंटी, हम सब की कमल का बटन दबाए, भाजपा को जिताए